हेलो स्टूडेंट, मैं GUDDU SIR आप सभी का इस वीडियो में स्वागत करता हूं। स्टूडेंट ये वीडियो देखिए, ये क्वेश्चन कितना बेहतरीन क्वेश्चन है। ये देखिए आपका जो है 2018 में ये प्रश्न पूछा गया है, 2022 में भी पूछा गया, 2023 में भी पूछा गया। ये प्रश्न बहुत ही इंपॉर्टेंट है। जैसा कि आप लोगों को खुद भी पता होगा कि हाँ ये कितने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपको देखने से भी लग रहा होगा, ठीक है। और ये बोर्ड का बेहतरीन प्रश्न है। तो आप जो इस समय आप देख भी रहे होंगे कि जितने भी प्रश्न बना रहे हैं स्टूडेंट, सारे बोर्ड वाले ही क्वेश्चन बना रहे हैं, इधर उधर के बिल्कुल क्वेश्चन नहीं बना रहे हैं। जो बोर्ड में पूछे गए हैं केवल उन्हीं को बना रहे हैं। तो स्टूडेंट अगर आप जो है चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को लाइक कर दें, सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन की बटन को अवश्य दबाएं। तो चलिए क्वेश्चन को लगाते हैं, दिखाते हैं कि किस प्रकार से आप इसको सॉल्व करोगे, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर देखिए स्टूडेंट, सबसे पहला काम क्या करेंगे, हम इसको यहाँ पर एक सोल्यूशन लिखेंगे और सोल्यूशन लिखने के बाद में यहाँ पर इसको मान लेंगे, लेट कर लेंगे, लेट, ठीक है। आई बराबर क्या मानेंगे, जीरो से पाई बाई टू, ठीक है। और यहाँ पर क्या लिखा है, लॉग लिखा है, यहाँ पर है साइन क्यूब एक्स और यहाँ पर है कास क्यूब, कास की पावर फोर है यहाँ पर स्टूडेंट, क्या लिखा है, फोर एक्स डी एक्स है, ठीक है स्टूडेंट। <coughs> अब स्टूडेंट इसके बाद देखिए आप लोग यहाँ पर क्या करोगे। अब स्टूडेंट इसके बाद देखिए हमारा काम क्या होगा, ये लिखा है ना इसमें, इसको एक नंबर माना लो, ये ज़्यादा अच्छा है, और इसी जगह पे प्रॉपर्टी नंबर चार लगा दो, ठीक है। तो यहाँ पर यूज्ड प्रॉपर्टी, प्रॉपर्टी फोर, और देखो स्टूडेंट प्रॉपर्टी नंबर फोर क्या होता है, जीरो से A F x D x, ठीक है। और यहाँ पर देखिए क्या होगा स्टूडेंट, जीरो से ए और यहाँ पर ए माइनस एक्स, ये है प्रॉपर्टी नंबर फोर। जैसा कि आप लोग इससे परिचित भी हो चुके हैं, बहुत बहुत बड़ी चीज़ नहीं है ये, ठीक है। अब स्टूडेंट हम क्या करेंगे, इसमें प्रॉपर्टी फोर जब लगा देंगे तो क्या हो जाएगा, ये आई इक्वल टू, देखिए अपर लिमिट लोअर लिमिट को जोड़ते हैं पहले, तो जोड़ेंगे तो पाई बाई टू आ गया, और किसके फॉर्म में है, यक्स के फॉर्म में, तो यक्स इसको सब्ट्रैक्ट कर देंगे तो इतना आ गया। अब ये चीज़ जो है देखिए स्टूडेंट, इस पूरे भर में से, मतलब इस पूरे फंक्शन में जहाँ जहाँ यक्स लिखा होगा उस यक्स की जगह हम रखेंगे pi by two minus x रख देंगे। तो चलो रख के देखते हैं, जीरो से पाई बाई टू हो गया। यहाँ पर स्टूडेंट क्या है, लॉग, और यहाँ पर क्या लिखा है, साइन क्यूब, और यहाँ एक्स की जगह क्या रखोगे स्टूडेंट, तो pi by two minus x रखोगे, ठीक है। यहाँ पर भी वही काम करोगे स्टूडेंट, कास लिखा है और यक्स की जगह क्या रखोगे, यहाँ फोर लिखा ना स्टूडेंट, यहाँ पर रखोगे pi by two minus x रखोगे स्टूडेंट, यहाँ पर हो गया डी एक्स हो गया, ठीक। तो देखिए ध्यान आप दीजिए, यहाँ पर बहुत अच्छा सवाल है, माइंड नहीं लगाना पड़ रहा होगा, मैं इतना समझ रहा हूँ कि आप बिल्कुल माइंड नहीं लगा रहे होंगे। देखिए इतना आसान सवाल लगा रहा हूँ। अब यहाँ पर देखिए स्टूडेंट क्या लिखा है, जीरो से पाई बाई टू लिखा है, यहाँ पर क्या लिखा है, लॉग लिखा है स्टूडेंट, ठीक है। देखिए साइन 90 माइनस एक्स कहीं लिखा हो तो ये कास में कन्वर्ट हो जाता है, तो ये हो जाएगा कास क्यूब एक्स हो जाएगा। इसी प्रकार ये साइन है 90 माइनस एक्स, तो क्या हो जाएगा स्टूडेंट, ये कास है तो ये हो जाएगा साइन, ठीक है, और यहाँ पावर फोर है तो फोर लिखा रहेगा, यह हो गया डी एक्स, और ये बना लेंगे टू नंबर। जैसा कि आपको जानकारी है कि जहां पर वन और टू बन जाता है तो उनको सीधा जोड़ते ही हैं जब प्रॉपर्टी नंबर फोर लगा देते हैं, तो ये बात तो आपको अच्छे से पता है। तो वही काम हम करेंगे, कोई अलग से काम थोड़ी ना करना है। तो देखिए अब क्या होगा यहाँ पर, चलिए ऐड करते हैं, यहाँ पर ऐड वन एंड टू, ठीक है। इस समय समझ लीजिए बिल्कुल निःशुल्क आपको जो है आपकी तैयारी कराई जा रही है, आपसे यहाँ पर कोई पेड चार्ज नहीं लगाता हूँ, ठीक है। कोशिश हमारी यही है कि जो जहाँ पर जो है पढ़ाई का स्तर निम्न है, जहाँ पर लोग जो है पढ़ नहीं पा रहे हैं, ठीक है, साधन के अभाव में, ठीक है, जहाँ पर टीचर आपको नहीं मिल पा रहे हैं, तो इसलिए मैं यहाँ पर बना रहा हूँ कि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को जो है इसका लाभ मिले, ठीक है, और आप जो है अपने जीवन में और आगे बढ़ें, उन्नति करें। तो ये हमारा जो है क्वेश्चन है। अगर आपको समझने में कहीं पर भी अगर थोड़ी बहुत अगर दिक्कत भी हो तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर आप उसको लिखें कि सर यहाँ पर समझ में नहीं आया, मैं आपको दोबारा बना दूंगा, ये इतना मैं कर, कर दूंगा, ठीक है ना। तो ज़्यादा से ज़्यादा आप लोग जो है जो है दोस्तों में इसे भेजें भी और लाइक कर दें, सब्सक्राइब कर दें और दोस्तों में इसको ज़रूर भेजें। जैसे आपके पास ग्रुप वगैरह बना हो तो उस ग्रुप पे भेज दीजिए, जैसे कि व्हाट्सएप ग्रुप हो गया और कोई ग्रुप हो गया, तो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को इसका लाभ मिलेगा। तो यहाँ पर स्टूडेंट हम लोग करेंगे क्या, अब इसको ऐड करते हैं। तो ऐड करने का देखिए दोनों का फिर से क्या बार बार करें, हम देख रहे हैं कि ये और ये दोनों सेम है तो आगे इसको ऐसे लिख दो, ठीक है, बार बार लिखने की जरूरत नहीं है, और बस केवल फंक्शन फंक्शन जोड़ लेते हैं। तो इस फंक्शन में देखिए क्या लिखा है स्टूडेंट, लॉग लिखा है और यहाँ पर लिखा है साइन की पावर थ्री लिखा है एक्स, और यहाँ पर कांच की पावर फोर एक्स है, और प्लस इस वाले फंक्शन में देखिए क्या लिखा है स्टूडेंट, ध्यान दीजिए यहाँ पर है, इसमें लिखा है लॉग और कांच की पावर यहाँ पर थ्री एक्स लिखा है <clears throat> और साइन की पावर फोर एक्स लिखा है। इसको स्टूडेंट ब्रेकट में कर दो और यहाँ पर डी एक्स लिख दो। अच्छा स्टूडेंट एक बात मुझे ज़रा बताओ कि कहीं पर अगर लिखा हो log m plus log n लिखा हो तो ये क्या है, ये फार्मूला है स्टूडेंट, ठीक है। कहीं ये लिखा हो तो आप क्या करते हो, दोनों को आपस में गुणा कर देते हो ना स्टूडेंट। तो उसी प्रकार से देखिए लॉग के बाद ये लिखा है और लॉग के बाद ये लिखा और बीच में प्लस है, तो इन दोनों को भी आपस में गुणा करोगे स्टूडेंट। तो चलिए गुणा करके देखते हैं क्या आता है। तो यहाँ पर आ जाएगा टू आई बराबर, ठीक है। देखिए स्टूडेंट बहुत ही बेहतरीन सवाल है आपके लिए। तो यहाँ पर तो लिखा है जीरो से यहाँ पर पाई बाई टू है। अब स्टूडेंट इन दोनों का गुणा कर दो, इसको और इसको, तो क्या हो जाएगा लॉग और चलिए इनको दोनों गुणा करते हैं। तो यहाँ साइन की पावर तीन है, यहाँ पर साइन की पावर चार है, तो साइन की पावर कितना हो जाएगा, सात हो जाएगा स्टूडेंट। इसी प्रकार कास में देखिए, कास की पावर यहाँ चार लिखा है, यहाँ कास की पावर तीन लिखा है, तो चार तीन सात एक्स यहाँ भी हो गया स्टूडेंट, ये डी एक्स हो गया। अब एक चीज़ यहाँ पर ध्यान दीजिएगा स्टूडेंट, क्या और हो सकता है इसमें, तो बड़ा आसान सवाल है, इन सवालों में हमको नहीं लगता है कि आपको कहीं माइंड लगाना पड़ रहा होगा। ये लॉग लिखा है, इसको चाहो तो सात इस पे भी है, सात इस पे भी है, तो आप, आप चाहो तो ऐसे लिख लो ना, sine x cos x total पे पावर सात लिख दो कि नहीं। और आपको पता है कि कहीं पर अगर लिखा हो, देखिए ध्यान दीजिएगा, सूत्र आपको क्या पता है, फार्मूला आपको पता है बेटा, फार्मूला लॉग वाला, सारा फार्मूला लॉग वाला ही यहाँ पर लग रहा है। देखो लॉग में तीन फार्मूले, वो जो मेन वाले हैं वो तीनों यहाँ पर इस्तेमाल हो रहे हैं। देखिए एक फार्मूला क्या होता है, लॉग एम पे पावर एन, तो ये आगे चला जाता है, तो क्या हो जाता है लॉग एन, देखिए एन लॉग एम हो जाता है। कभी कभी यहाँ पर लिखा होता है लॉग, देखिए लॉग एम बटे एन लिखा होता है स्टूडेंट, क्या लिखा होता है, लॉग एम बटे एन लिखा होता है, ठीक है। फिर से लिख देता हूँ, थोड़ा ना समझ में मान लीजिए तो लॉग एम बटे एन लिखा हो तो स्टूडेंट हम क्या लिखते हैं, log m minus log n लिखते हैं, बटे में हो तब ऐसा करेंगे, तो अभी आएगा इसका भी यूज आएगा, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए तीनों फार्मूला हम यहाँ पर लिख दिए हैं लॉग वाले। तो स्टूडेंट देखिए ये पावर में है ना, तो ये आगे चलाएगा, तो जब आगे चलाएगा तो टू आई यहाँ पर है, यहाँ पर देखिए ये सेवन आगे आ गया, तो जीरो से पाई बाई टू, और ये लॉग क्या आ गया student, sine x into cos x d x आ गया स्टूडेंट, आगे नहीं आ गया। अब स्टूडेंट अगले स्टेप में हम क्या करेंगे, यहाँ पर टू आई तो यहाँ पर लिखा है, यहाँ सेवन भी लिखा है, जीरो लिखा है, पाई बाई टू लिखा है। स्टूडेंट हम यहाँ पर क्या कर सकते हैं, टू से इसको मल्टीप्लाई कर सकते हैं। ऐसा क्यों कर रहा हूँ, ताकि साइन टू एक्स का फॉर्मूला बन जाए, और टू से डिवाइड भी करना पड़ेगा। अगर आप मल्टीप्लाई करें अपने मन से तो डिवाइड भी तो करोगे, ठीक है। बात समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है, ठीक। तो यहाँ पर देखिए क्या होगा, टू आई है, यहाँ पर सेवन है, जीरो से पाई बाई टू है। अब स्टूडेंट यहाँ क्या लिखोगे, लॉग, ठीक है, और यहाँ पर देखिए इन दोनों को two sine x cos x, ये किसका फॉर्मूला है, यह है साइन टू एक्स का फॉर्मूला है स्टूडेंट, और नीचे तो टू लिखा है, यहाँ पर तो आपका डी एक्स लिखा हुआ है। बड़ा आसान सवाल है, बिल्कुल इसमें माइंड आप नहीं लगा रहे हो, कहाँ लगा रहे हो, क्या कुछ भी नहीं कर रहे हो इसमें, कहाँ खिलवाड़ तो है ये एकदम, इसमें कहाँ कुछ करना है। तो लॉग एम बटे एन, देखो ये वाला फार्मूला आ गया, ठीक है। तो लॉग एम, तो लॉग एम लिखोगे, बटे में जो रहता है माइनस लगा के इसको लिखते हैं। तो यहाँ पर क्या लिखेंगे, लॉग एम, एम की जगह यहाँ पर साइन टू एक्स लिखा है स्टूडेंट, और माइनस क्या लिखोगे, यहाँ पर लिखोगे लॉग एन, एन की जगह टू हो गया, ठीक है। अब स्टूडेंट यहाँ पर ये हो गया डी एक्स। अब इस ब्रैकेट को थोड़ा सा ओपन कर लेंगे, तो यहाँ पर स्टूडेंट क्या आ जाएगा, टू आई, ठीक है, तो सेवन, और यहाँ पर एक काम करते हैं स्टूडेंट, ठीक है, वो काम क्या है उसको भी हम थोड़ा सा यहाँ पर समझने का प्रयत्न करते हैं। यहाँ पर देखिए क्या है, जीरो है, यहाँ पाई बाई टू लिखा है स्टूडेंट। यहाँ पर इसको हम जब ब्रेक करेंगे तो यहाँ साइन टू एक्स हो गया, पीछे से डी एक्स लग जाएगा। और यहाँ पर देखिए लॉग टू को तो बाहर कर दो, ठीक है, इंटीग्रेशन ऑफ जीरो से पाई बाई टू, यहाँ वन बचेगा, डी एक्स हो गया, क्योंकि इसके वन गुणे गुणांक के होता है ना स्टूडेंट। अब यहाँ पर स्टूडेंट हम इतने को चलो आई मान लेते हैं, तो यहाँ लेट करेंगे, लेट <clears throat> ध्यान दीजिएगा स्टूडेंट, आई वन मान लेते हैं, आई तो था ही ना इसमें, आई वन बराबर क्या है जीरो से पाई बाई टू, और यहाँ पर क्या है log sine two x d x, इसको हमने क्या मान लिया स्टूडेंट, इसको मैंने आई वन मान लिया। तो क्या हो जाएगा ये टू आई, टू आई बराबर सेवन आई वन और माइनस ये क्या हो जाएगा स्टूडेंट, देखो ध्यान दीजिएगा लॉग टू है, इसका इंटीग्रेशन करोगे स्टूडेंट एक्स के रिस्पेक्ट में तो एक्स आ जाएगा, और यहाँ lower limit zero upper limit क्या है पाई बाई टू है, ठीक है स्टूडेंट। तो अब इसके बाद स्टूडेंट यहाँ पर क्या हो जाएगा, ध्यान दीजिएगा थोड़ा सा, तो यहाँ पर हम क्या लिखेंगे, तो यहाँ आ जाएगा टू आई, और यहाँ पर, यहाँ पर भी अच्छा सेवन से मल्टीप्लाई होगा ना स्टूडेंट, इसमें तो हमने किया ही नहीं, यहाँ भी सेवन से होगा, और ये जाएगा अंदर तो स्टूडेंट यहाँ पर भी सेवन आ जाएगा कि नहीं, क्लियर हुआ कि नहीं हुआ? चलिए ठीक, समझ में आ गया होगा। अब यहाँ पर थोड़ा सा साफ साफ लिख देता हूँ, बहुत गंदा लग रहा है, थोड़ा साफ नहीं है, ठीक, अब दिख रहा होगा ना आपको। अब स्टूडेंट देखिए यहाँ पर क्या है, सेवन लिखा है, और यहाँ पर क्या लिखा है, आई वन लिखा है स्टूडेंट, माइनस यहाँ पर लिखा है स्टूडेंट, तो क्या है माइनस सेवन लॉग। अब यहाँ पर देखिए पहले अपर लिमिट रख दो इसमें, तो जब अपर लिमिट रखोगे तो यहाँ पर क्या आ जाएगा पाई बाई टू, और माइनस लगा के लोअर लिमिट रखोगे, लोअर की जगह जीरो, मतलब इस एक्स की जगह पहले पाई बाई टू रखो, ठीक, ये रख दिया देखो, फिर माइनस लिखा, फिर अब एक्स की जगह लोअर लिमिट मतलब जीरो रखो एक्स की जगह, तो देखो जीरो रख दिया। तो इस प्रकार से टू आई बराबर क्या आ गया seven I one minus seven, और ये पाई बाई टू को आगे लिख दो, pi by two log two, यहाँ टू भूल गए लिखना, ठीक है। तो चलिए यहाँ तक तो हमारा काम हो गया है, ठीक है, यहाँ भी टू लिख दीजिए। अब स्टूडेंट इसको बना लीजिए तीन नंबर बना लीजिए, कितना नंबर, थ्री नंबर। अब यहीं पर जो होगा होगा नाउ, अब क्या करेंगे स्टूडेंट, आई वन बराबर इसमें लेंगे, क्या लिया आई वन बराबर क्या था भाई, आपने किसको माना था, यहाँ माने थे जीरो से पाई बाई टू, और यहाँ पर क्या लिखा है लॉग साइन टू एक्स है, टी एक्स है। और स्टूडेंट देखो अभी हमने इसको सोल्यूशन किया था, ठीक है, अभी हमने प्रीवियस वीडियो, प्रीवियस ही वीडियो में हमने इसका सोल्यूशन किया था, ठीक है। अब यहाँ पर फिर से आपको दोबारा हम इसका सोल्यूशन करके दिखा देते हैं कि किस प्रकार से क्या होगा। देखिए स्टूडेंट, हमारा मेन काम क्या है, मेन हमारा मकसद क्या है, उसको आप समझने की यहाँ पर थोड़ा सा कोशिश कीजिए। देखिए स्टूडेंट, हम यहाँ पर क्या चाहते हैं, क्या करना करने, करने की फिराक में है, उसको भी थोड़ा सा आप समझिए। देखिए स्टूडेंट, यहाँ पर देखिए आपने आई जो माना था, आपने आई किसको माना है, देखिए ध्यान दीजिएगा, आपने यहाँ पर आई इसको माना था, ठीक है। जब आपने इसको ऐड कर दिया था तो ऐड करने के बाद में स्टूडेंट ये आपका जो है कुल मिलाकर के इतना आ गया, ठीक है। अब स्टूडेंट यहाँ पर ज़्यादा कुछ नहीं करना है, केवल अब आपको इसको सोल्यूशन करना है। सोल्यूशन करने के बाद में इसकी वैल्यू केवल यहाँ पर रखनी है बस अकेले, ठीक है, इसकी जगह पे इसकी वैल्यू रखनी है, बाकी से आपको कोई दिक्कत यहाँ पर नहीं है, ठीक है स्टूडेंट। तो यहाँ पर देखिए क्या हो जाएगा, ये इसके बारे में थोड़ा सा यहाँ पर ध्यान दीजिएगा। अब हम क्या करेंगे, यहाँ जो टू थीटा लिखा है, ठीक है, उसके हिसाब से यहाँ पर हम वर्क करेंगे, यहाँ पर काम करेंगे और देखेंगे फिर वो वैल्यू क्या आती है। एक चीज़ यहाँ पर ध्यान दीजिएगा कि जैसे हमारे पास आई की वैल्यू अगर हम देखते हैं तो आई की वैल्यू हमारे पास ये लिखा हुआ है स्टूडेंट, ठीक है। तो हम ये तो बना नहीं पाएंगे, लेकिन स्टूडेंट हमारा काम क्या है कि इसका हम सोल्यूशन आसानी से हम इसका सोल्यूशन दे सकते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए स्टूडेंट हम क्या करेंगे, इसमें, इसमें जो ये लिखा है टू एक्स, इसको हम लोग टी मानते हैं, तो इसका डिफ्रेंशिएशन कर देंगे स्टूडेंट विद रिस्पेक्ट टू किसके, एक्स के। तो यहाँ पर स्टूडेंट क्या जाएगा, two d upon d x, x यहाँ पर क्या जाएगा, डी अपान डी एक्स, यहाँ टी हो जाएगा और इसकी वैल्यू वन टू हो जाएगी। यहाँ पर आ गया d t upon d x हो गया, टू को इधर डी एक्स को इधर लाओ स्टूडेंट, तो डी एक्स बराबर वन अपान टू यहाँ हो गया डी टी हो गया कि नहीं। तो चलिए यहाँ तक तो आपको समझ में आ गया होगा। अब लिमिट चेंज कर लेते हैं, तो इधर ही कर देता हूँ बगल में, फॉर लिमिट, ठीक है स्टूडेंट, क्या करता हूँ लिमिट, लिमिट, तो स्टूडेंट यहाँ लिखेंगे व्हेन लोअर लिमिट, यहाँ पर ध्यान दीजिए कि क्या जीरो है, देन अब आप किसमें रखोगे, टी बराबर क्या जाएगा, फिर देखो टू इंटू जीरो अर्थात जीरो हो गया। फिर आप आगे देखिए व्हेन अपर लिमिट देखेंगे student, upper limit pi by two है इसमें, ठीक है। देन अब चलो टी में रखते हैं स्टूडेंट, तो क्या आ जाएगा two into pi by two अर्थात कितना आ गया, पाई आ गया। अब स्टूडेंट ये वैल्यू सब उठा के यहाँ रख देते हैं, तो यहाँ पर क्या आ जाएगा आई वन बराबर जीरो से पाई बाई टू, और यहाँ पर कितना है जीरो से पाई बाई टू नहीं स्टूडेंट, यहाँ पर तो अब आपका अलग हो गया ना, जीरो तो जीरो ही था और इसकी जगह पाई बाई टू की जगह पाई आ गया। और यहाँ पर देखिए क्या लिखा है स्टूडेंट, लॉग लिखा है, यहाँ पर साइन टू टी की जगह पे हमने टी माना है, ठीक है। और इसकी जगह पे देखिए डी एक्स की जगह कितना आ गया, डी टी अपान टू आ गया स्टूडेंट। अब स्टूडेंट इसमें प्रॉपर्टी नंबर कौन सा लगा दें, प्रॉपर्टी नंबर सिक्स लगा दीजिए इसमें। जब प्रॉपर्टी नंबर सिक्स लगा देंगे स्टूडेंट, प्रॉपर्टी नंबर क्या सिक्स, तो क्या होगा, आपको जैसा कि जानकारी है कि प्रॉपर्टी नंबर सिक्स में आगे टू से मल्टीप्लाई हो जाता है और अपर लिमिट में टू से डिवाइड हो जाता है। बाकी यहाँ पर क्या लिखा है, लॉग साइन क्या लिखा है स्टूडेंट, टी लिखा है, यहाँ पर डी टी बाई टू लिखा है, तो टू से टू ये कट गया। अब स्टूडेंट यहाँ पर देखिए क्या हो जाएगा, आई वन बराबर जीरो से पाई बाई टू, ठीक है स्टूडेंट। अब एक काम करिए स्टूडेंट, ये टी के फॉर्म में है तो हम इसको चाहें तो क्या कर दें, इसको एक्स के फॉर्म में लिख लें, तो साइन एक्स यहाँ पर डी एक्स हो गया, हो गया ना स्टूडेंट। यहाँ पर लिख देंगे यूज्ड प्रॉपर्टी, बल्कि यूज्ड प्रॉपर्टी, ठीक है। क्या है भाई प्रॉपर्टी यूज, जैसे लिखा हो जीरो से ए लिखा हो या ए से बी लिखा हो, इसे समझो पहले। जैसे लिखा ए से बी लिखा है एफ एक्स, और जैसे लिखा है एफ टी डी टी लिख दे रहा हूँ, साफ साफ लिख दूँ थोड़ा सा। जैसे लिखा है, क्या लिखा है, जीरो से देखिए ए से बी लिखा हो और एफ एफ टी या एफ पी डी पी लिखा है, डी पी, तो हम चाहें तो क्या लिख सकते हैं इसको, ए से बी क्या लिख सकता हूँ, एफ सी डी सी लिख सकता हूँ। तो आप जिसमें चाहो उसमें कन्वर्ट करो, पी में था हमने सी में कर दिया, तो वही यहाँ पर करने चल रहा हूँ स्टूडेंट। तो यहाँ क्या आ जाएगा, आई इक्वल टू आपका हो जाएगा क्या, ये देखिए इसमें कन्वर्ट कर लिया। अब आई वन बराबर इसकी वैल्यू देखिए स्टूडेंट क्या होती है, इसकी वैल्यू हम अभी जो है आपको तो अच्छे से पता है, pi by two log two होता है स्टूडेंट। ये बड़े काम की चीज़ है, जब कहीं इतने बड़े सवाल में बीच में आ जाए तो सारे इसकी सीधी सीधी डायरेक्ट आप वैल्यू रख सकते हो स्टूडेंट, इसको लगाने की कोई आवश्यकता नहीं है। नहीं तो आप चाहो तो फिर से इसको जो है आप नए सीरीज फिर से लगाओ, फिर इसकी वैल्यू निकालोगे, वैल्यू तो यही आएगी, ठीक है। अब स्टूडेंट जब इतना हो जाएगा तो ये वैल्यू उठा करके कहाँ रखेंगे, तीन नंबर में रखोगे, तो फ्रॉम थ्री, थ्री में रखते हैं स्टूडेंट। तो क्या आ जाएगा देखिए स्टूडेंट, अब इधर जगह नहीं है तो मैं थोड़ा सा इधर मिटा देता हूँ, ठीक है स्टूडेंट। तो यहाँ थ्री में देखिए क्या होगा स्टूडेंट, ध्यान दीजिएगा। देखिए आई वन है स्टूडेंट, ये इसको साफ साफ लिख दीजिए, ठीक है, ये आई वन है बराबर इतना निकल आया। अब चलिए थ्री में रखते हैं स्टूडेंट, तो यहाँ लिखेंगे फ्रॉम थ्री, फ्रॉम थ्री। अब देखिए थ्री में क्या दिख रहा है स्टूडेंट, टू आई लिखा है बराबर, यहाँ पर क्या लिखा है सेवन, और आई वन, आई वन की वैल्यू क्या लिखा है बताइए, minus pi by two log two लिखा है, और बाकी आगे क्या लिखा है seven pi by two log two, तो यहाँ आगे लिखा ही है ना स्टूडेंट। अब क्या करोगे स्टूडेंट, इसको जोड़ दोगे तो देखिए नीचे नीचे इक्वल है, तो सात सात कितना होगा, माइनस का चौदह हो जाएगा, चौदह पाई अपान, देखिए पाई, देखिए चौदह पाई ना हो जाएगा, देखिए स्टूडेंट ध्यान दीजिएगा कितना हो जाएगा, पाई बाई टू है उसमें, ठीक है, चलिए कोई बात नहीं है। और यहाँ पर भी देखिए इस ऐसा कर लो ना स्टूडेंट, ज़्यादा अच्छा रहेगा, ठीक है। तो सात सात कितना हो गया, ये हो गया माइनस का चौदह, ठीक है। बाकी यहाँ पाई बाई टू लिखा हुआ है और लॉग टू भी लिखा है कि नहीं भाई, सात इधर सात इधर, ये हो गया चौदह। या कुछ न समझ में आ रहा है तो स्टूडेंट एक काम और कर लो, आप इसमें से जो है ए, क्या कहते हैं कि पाई बाई टू और लॉग टू कामा ले लीजिए, ठीक है। तो क्या बचेगा स्टूडेंट, ध्यान दीजिएगा, माइनस सात माइनस सात, तब भी कितना हो गया, सात सात चौदह हो जाएगा ना स्टूडेंट। देखिए चौदह और बाकी यहाँ पर क्या लिखा है पाई बाई टू और यहाँ लॉग टू है कि नहीं। अब देखिए स्टूडेंट दो से कट जाएगा, टू सेवन जा फोर्टीन, तो आई बराबर स्टूडेंट कितना आ गया, seven pi by two log two आ गया। और यही हमारा स्टूडेंट क्या है, राइट हैंड साइड है। तो इस प्रकार से देखिए ये क्वेश्चन हमारा जाकर के सॉल्व हुआ। तो अगर अच्छे से समझ में आ गया हो तो प्लीज़ चैनल को लाइक कर दें, सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन के बटन को अवश्य दबाएं। Thank you.